शल्की का नाम भले ही आप प्रहली बार सुन रहे हो लेकिन लोबान के नाम से अच्छी तरह परिचित होंगे दरसल शल्की को भारत में लोबान के नाम से ही जाना जाता है यह एक प्रकार का गोंध है जिसे बोस्वेलिया पेड़ की राल से तयार किया जाता है इस पेड़ की कई प्रजातिया हैं, जिसमें बोस्वेलिया सेराटा भी शामिल है, खास सुगंध के कारण धूप और अगरबत्ती बनाने में शल्की का उप्योग आम है, लोबान एक बहुत ही उत्तम जड़ी बूटी भी है, और लोबान के फायदे से कई रोगों को ठीक कर स आयूर्वेद के अनुसार जोडों के दर्द और सूजन की परेशानी, लिउकोरिया, कब्ज और बवासीर सहित कई रोगों में बोस्वेलिया के इस्तेमाल से फायदे मिलते हैं, वहीं बोस्वेलिया के ओशधिय गुन के कारण कई समस्याओं में राहत पाने के लिए भी इ इसे में ध्यान रखना होगा कि बोस्वेलिया कुछ समस्याओं में राहत तो पहुचा सकती है, लेकिन इसे उस समस्या का उपचार नहीं माना जा सकता। लाली हुई शाखाएं और धेर सारे पत्ते होते हैं, इसका तना गोंदयुक्त और छाल धूसर, चिकनी और पतली होती है, छाल लालिमायुक्त पीली यहरा रंगलिये सफेद रंग की तथा कागस के समान छूटने वाली होती है, बोस्वेलिया स्वाद में तीखा, करवा औ चून की गर्मी और पेचिश में भी लोबान से लाब मिलता है, आये जानते हैं कि बोस्वेलिया से और क्या-क्या लाब मिलता है, सिरदर्द में बोस्वेलिया से लाब होता है, आखों के रोग में बोस्वेलिया से राहत मिलती है, दाग दर्द में बोस्वेलिया से लाब ह पेचिश में बोस्वेलिया फाइदेमंद है। जोडों के दर्द, आर्थराइटिस में बोस्वेलिया से लाब होता है। घाव सुखाने में बोस्वेलिया का ओशधिय गुन फाइदेमंद है। बुखार उतारने में बोस्वेलिया का ओशधिय गुन लाबदायक है। बोस्वेलिया तनाव कम करता है, पाचन बहतर करने में बोस्वेलिया फायदेमंद है, कैंसर के लक्षणों के इलाज में भी फायदेमंद है, बोस्वेलिया कॉलेस्टरॉल को कम करता है, मधुमे को नियंतरित करने में लापकारी है, कफ निकालने में बोस्वेलिया तेल फाय पर कॉल करके मंगवा सकते हैं